आज हम बनाने जा रहे हैं बारिश के दिनों में बेसन से बनने वाली रेसिपी। इसे कहते हैं मीड़ा या मीजा। तो चलिए देखते हैं ये कैसे बनता है। नमस्कार, me and my kitchen by nandini में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो मीजा या मीड़ा बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी? तो मैंने यहाँ ले ली है एक बड़ी थाली और उसमें ले लेते हैं आधा कप बेसन और एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच नमक ले लेंगे और एक छोटी चम्मच हम इसमें डालेंगे तेल। इससे मीड़ा बहुत सॉफ्ट बनता है। और इसके बाद मिक्स करके थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका हम मीड़ा बना लेंगे। यहाँ इससे पहले मैं ले लेती हूँ थोड़ा सा अजवाइन और बेसन में मिक्स कर देंगे। अब थोड़ा सा पानी का छींटा देते हुए इसे हम मींज लेंगे या मीड़ लेंगे, इसीलिए इसे मीड़ा या मीजा बोलते हैं। बस थोड़ा-थोड़ा सा पानी छिड़कते हुए इसे हम छोटी-छोटी गुठलियों के रूप में बनाएंगे। आप देख सकते हैं मैं उंगलियों से या हाथों की सहायता से इसे गोल-गोल शेप दूंगी, थोड़ा-थोड़ा सा पानी छिड़कते हुए। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो बेसन गीला हो जाएगा और ये मीड़ा नहीं बनेगा। हथेलियों की सहायता से इस तरह से घिसना है हमें और इसे गोल गोल शेप देने की कोशिश करना है। और नीचे चिपका हुआ बेसन को भी छुड़ाएंगे, इससे भी मीड़ा बन जाता है। meeda ki recipe हमारी दादी नानी लोग बनाया करती थी जब कभी सब्जी नहीं मिलती थी मार्केट में, या उस समय तो मार्केट रहता भी नहीं था, हमेशा नहीं खुला रहता था, तब इस तरह की रेसिपी वो बनाती थी। इस तरह से गोल गोल घुमाएंगे। आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा मीड़ा बनता भी जा रहा है हमारा। बस इसी में हमें मेहनत करनी है, बाकी सब्जी तो जल्दी बन जाती है। इस तरह से हाथों में लगा हुआ भी निकालते जाएंगे और लगभग यहाँ मीड़ा बन चुका है। आप देख सकते हैं मैं हाथों को कैसे गोल गोल घुमा रही हूँ। इसे हमें हल्के हाथों से ही दबा दबा कर गोल गोल हाथों को घुमाना है ताकि मीड़ा बन जाए। ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी रहती है कि आप पनीर और छोले जो भी कुछ बनाते हैं सब्ज़ी, आप वो बनाना भूल जाएंगे इसको खाने के बाद, इतना टेस्टी रहता है ये। ज़्यादातर बरसात में ही बनाते हैं क्योंकि इस समय सब्जियां नहीं मिलती हैं और दाल खा खा कर भी हम बोर हो जाते हैं। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिए आप। और जो बारीक बारीक बच जाता है उसे का भी हम थोड़ा थोड़ा सा ऐसे हाथों की सहायता से रगड़ रगड़ के गोल गोल बना लेंगे। और जो बड़ी बड़ी गुठलियाँ हैं उसे इस तरह से उंगलियों की सहायता से छोटा छोटा तोड़ के इस तरह से बना लेना है। ये देखिए कुछ गुठलियाँ बहुत बड़ी बड़ी हो गई हैं तो उन्हें छोटा छोटा तोड़ के इस तरह से उंगलियों की सहायता से रोल कर लेना है। इसी तरह से सभी मीड़ा हम तैयार कर लेंगे। और जो जिसमें जो छोटा-छोटा चूरा बच जाएगा उसको भी हम इसी तरह से दबा दबा कर थोड़ा सा बड़ा शेप में दे देंगे। तो बड़ा बड़ा अलग कर देंगे और अब जो छोटा-छोटा बचा है उसे भी इसी तरह से दबा दबा कर उंगलियों की सहायता से शेप दे देंगे हम, गोल गोल या लॉन्ग जैसा भी आपको देना है, छोटा छोटा सा शेप दे देंगे इस तरह से।
पहली बार में आपको थोड़ा परेशानी होगी, लेकिन जब आप कुछ बनने लगेगा तो आप बार बार इसी को बनाएँगे। ये इतना टेस्टी रहता है और बहुत जल्दी बन जाता है। पहली बार में थोड़ा परेशानी हो सकती है आपको। अब हम बड़ा बड़ा जो हमारा मीड़ा है उसे निकाल लेंगे और जो बारीक वाला है उसे अलग कर देंगे। पहले हम मोटे वाले को ऑयल में फ्राई करेंगे, बाद में हम छोटे वाले जो बच गए हैं बारीक वाला उसे हम बाद में डालेंगे, जिससे कि मीड़ा जलेगा नहीं नहीं तो बारीक पहले ही भुन जाएगा। तो अब हम एक कढ़ाई ले लेते हैं, उसमें दो छोटी चम्मच हम डाल देंगे तेल और डाल देंगे हींग। आप चाहें तो हींग जब हम बेसन तैयार करते हैं, मीड़ा तैयार करते हैं, तब भी डाल सकते हैं। अब हम जो बड़े टुकड़े वाला जो बेसन मीड़ा था उसे भून लेंगे। इसके भुन जाने के बाद जब हमारा ये बड़ा वाला भुन जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे बारीक वाला मीड़ा। अगर हम अभी डाल देते तो वो बारीक वाला जल्दी भुन जाता और ये जल जाता। आप देख सकते हैं पहले इसका कलर कैसा था और भुनने के बाद इसका कलर कैसा हो गया है। बस इसी तरह से कलर हो जाना चाहिए। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक वाला मीड़ा और इसे हल्का पिंक कलर होने तक भून लेंगे। धीमी आंच पे ही मीड़ा को भूनना है। अगर तेज आंच कर देंगे तो मीड़ा जल जाएगा और इसका टेस्ट एकदम ख़राब हो जाएगा। इसमें थोड़ा पेशेंस की ज़रूरत रहती है। अब हमने उसी कढ़ाई को खाली कर दिया, उसमें ले लेंगे तेल और डाल देंगे जीरा और बारीक कटा हुआ लहसुन और दोनों को भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च और कुछ खड़े मसाले हैं। तो मैं यहाँ ले रही हूँ सात से आठ काली मिर्च खड़ी वाली और एक छोटी इलायची जिसे हमने कूट लिया है और दो लौंग ले ली है, इसे भी हमने कूट लिया है और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और एक तेज पत्ता ले लेंगे और मसालों को अच्छी तरह से भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे प्याज। तो मैंने यहाँ बारीक कटी हुई प्याज ले ली है और प्याज को भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। तो मैं यहाँ ले रही हूँ अभी थोड़ा सा आलू। अगर आप आलू नहीं खाते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। मुझे मीड़ा में आलू बहुत पसंद है तो मैं इसमें आलू भी डालूँगी। तो जब प्याज डालते हैं उसमें ही आलू डाल देना है, जिससे प्याज और आलू एक साथ भुन जाए, नहीं तो प्याज जल जाएगी और आलू हमारा पक नहीं पाएगा। आलूओं को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे, मतलब अच्छी तरह से ये पक जाना चाहिए इसी में, क्योंकि मीड़ा हमारा पका हुआ ही है। आलू को हम ढककर पकाएंगे। तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मैं यहाँ दो छोटी चम्मच ले रही हूँ धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हम यहाँ लेंगे लाल मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच हम यहाँ लेंगे हल्दी पाउडर।
और यहाँ मैं ले रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे सब्ज़ी में कलर बहुत अच्छा आएगा। तो एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आप देख सकते हैं आलू में कितना अच्छा कलर आया है और ये ऐसे ही पक गया है, सॉफ्ट हो गया है एकदम। अब हम इसमें डाल देंगे हमारा तैयार किया हुआ मसाला और मसाले को भी भून लेंगे। और अब यहाँ मैं ले रही हूँ टमाटर का पेस्ट। दो से तीन टमाटर ले लिए थे, इसे हमने मिक्सर में पेस्ट बना लिया है। टमाटर डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। और नमक डालने के बाद टमाटर को अच्छी तरह से पका लेंगे। थोड़ा देर ढककर पकाएंगे। तेल छूटने तक हम मसाले को पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें से तेल छूटने लगा है। टमाटर अच्छी तरह से पक चुके हैं और आलू भी पक गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो मैं यहाँ दो से तीन गिलास पानी डालूंगी। पानी हम इसलिए ज़्यादा डालेंगे कि जब इसमें उबाल आएगा और इसके बाद हम इसमें डालेंगे हमारे मीड़ा, तो मीड़ा थोड़ा ज़्यादा पानी पी लेते हैं, बेसन वैसे भी ज़्यादा पानी पीता है, तो ये पानी कम हो जाएगा, इसलिए थोड़ा सा इसमें पानी हम और डाल देते हैं। और इसके बाद इसे हम ढक देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से इसमें उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने मीड़ा भुना हुआ था, पूरा मीड़ा इसमें डाल देंगे और साथ ही में डाल देंगे इसमें गरम मसाला या चिकन मसाला आपके पास है तो चिकन मसाला भी डाल सकते हैं। और एक बार फिर इसे ढक देंगे और तीन से चार मिनट तक इसे पकाएंगे। तीन से चार मिनट बाद, से चार मिनट बाद आप देखेंगे कि मीड़ा पक चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे धनिया पत्ता। और अगर आपका मीड़ा ज़्यादा गाढ़ा हो गया है तो आप थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं इसमें, लेकिन आप गर्म पानी ही डालें, ठंडा पानी ना डालें। गरम मसाला डाला हुआ है इसलिए थोड़ा देर इसे ढक देंगे ताकि गरम मसाले की खुशबू अच्छी तरह से मीड़ा में समा जाए। अब लास्ट में हम इसमें डाल देंगे हमारा चाट मसाला, इससे सब्जी में और अच्छा टेस्ट आ जाएगा। और यहाँ हमारा मीड़ा तैयार हो चुका है। तो आप एक बार ज़रूर बनाइए अपने घर में मीड़ा इस बरसात के सीज़न में। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक मिलती रहें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.